Hello and welcome to Jam Chem YouTube channel and PadhRe Chemistry पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत किया जाता है। स्टूडेंट्स, हम CSIR NET के लिए जो Previous Year Question Paper है उनकी चैप्टर वाइज सीरीज डिस्कस कर रहे हैं। ये हमारी वीडियो नंबर सिक्स होगी। इससे पहले पांच वीडियोज हो चुकी हैं, जिसमें हमने पहली वीडियो में वीडियो नंबर वन में हमने पीरियोडिसिटी के Previous Year Questions को देखा था। उसके बाद जो तीन वीडियोज आई थी उसमें हमने केमिकल बॉन्डिंग के Previous Year Questions को देखा था। और जो हमारी फिफ्थ वीडियो थी, लास्ट वीडियो थी, उसमें हमने inorganic chemistry point of view से एसिड बेस chemistry के चैप्टर को देखा था, उसके सॉल्यूशंस हमने किए थे। अब ये हमारी वीडियो नंबर सिक्स है और इसमें हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा जो है fourth topic of inorganic chemistry, that is main group elements. Main group elements, main group elements में मैं आपको हाइड्रोजन से रिलेटेड क्वेश्चंस भी करवाऊंगा, एस ब्लॉक यानी कि alkali metal, alkaline earth metal and आपका पी ब्लॉक, इन सभी के मिला के जो क्वेश्चंस होंगे वो मैं आपका Main Group Elements में डिस्कस करने जा रहा हूं। इसके भी दो तीन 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 पार्ट्स तो कम से कम आएंगे, हो सकता है चार पार्ट्स भी आए। काफी ज्यादा क्वेश्चंस यहां से आपको देखने को मिलते हैं। अगर आपने पहले की पांच वीडियोस नहीं देखी तो देख लीजिएगा, काफी ज्यादा आपको हेल्प मिलेगी। और वीडियोस को लाइक शेयर करते रहिए भाई, है ना, आपकी सपोर्ट की बड़ी रिक्वायरमेंट रहेगी और इस सीरीज को आप काफी पसंद करें और आपकी काफी हेल्प भी हो रही होगी। अगर आप इन सभी एग्जाम्स की कोचिंग लेना चाहते हैं, तैयारी करना चाहते हैं, IIT JAM, CUET PG, CSIR NET, GATE और जितने भी पीजीटी या टेट एग्जाम होते हैं, हमारी ऐप का नाम है PadhRe Chemistry। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। यहाँ पे बड़ी ही अफोर्डेबल फीस में कोर्सेज अवेलेबल है। ज्यादा इंफॉर्मेशन के लिए आप इन नंबर पे भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो स्टूडेंट, शुरुआत करते हैं हम क्वेश्चन नंबर वन से। हम दिसंबर 2023 के क्वेश्चन जो लेटेस्ट पेपर हुआ था वहां से शुरुआत करते हैं। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन है और अपने आप में बिल्कुल न्यू टाइप का क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन इसको मैं कहूंगा। The total number of six member ring in polycyclic compounds. एक ये वाला कंपाउंड बोल रहा है कि इसमें कितनी सिक्स मेंबर की रिंग होगी और एक ये वाला कंपाउंड है इसमें कितनी सिक्स मेंबर की रिंग होगी, ये आपको बताना था। स्टूडेंट, आपने ये स्ट्रक्चर पहले नहीं देखी होगी, लेकिन आपने P four O six के बारे में जरूर पढ़ा होगा, है ना। इसको वैसे तो इलेवन ट्वेल्थ क्लास से ही जेई नीट की प्रिपरेशन के दौरान पढ़ा दिया जाता है, लेकिन इसका क्वेश्चन जून 2023 के एग्जाम में भी आया था। तो जैसे, और ये जो पी फोर ओ सिक्स है ये बनता किससे है? ये सब पी फोर से बनते हैं, पी फोर से बनते भाई ये सब। तो ये आपका कुछ ऐसा आपको दिखाई देता है पी फोर, ये आपका सबसे रिएक्टिव फॉर्म व्हाइट फास्फोरस होता पी फोर। अगर इसी में आप क्या करते हैं, यहां एक ऑक्सीजन, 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 यहां एक ऑक्सीजन अगर लगा देते हैं तो बन जाता है पी फोर ओ सिक्स।
एक ऑक्सीजन यहां, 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 एक ऑक्सीजन यहां। ये क्या बन गया आपका? इसको बोला जाता है पी फोर ओ सिक्स। अगर आप इसी को सेम टू सेम, है ना, देखो भाई पी फोर ओ सिक्स के बारे में हम डिस्कशन पहले भी कर चुके हैं अगर आपको याद हो तो। ऑर्गेनोमेटालिक केमिस्ट्री में इसका यूज आता है, स्टीरियो केमिस्ट्री में इसको एडमेंटेन लाइक स्ट्रक्चर होती है स्टूडेंट, रियलिटी में इसकी रियल स्ट्रक्चर इसकी एडमेंटेन लाइक होती है, एडमेंटेन लाइक। तो जैसे यहां पे आपको ऑक्सीजन दिख रहा है, आप हर जगह क्या लगा दीजिए एन, और इसके साथ क्या लगा दीजिए एम ई। क्या लगा दीजिए स्टूडेंट यहां पे, ये आपका एन हो गया और ये इसके ऊपर लगा दिया एम ई, ये आपका एन हो गया, इसके ऊपर लगा दिया एम ई, ये आपका एन हो गया, इसके ऊपर लगा दिया एम ई, ये आपका एन हो गया, इसके ऊपर लगा दिया एम ई, ये आपका एन एम ई हो गया और ये आपका एन एम ई हो गया। This is the this is the structure of this is the structure of P four N M E six का सिक्स। लेकिन स्टूडेंट ये जो स्ट्रक्चर आप ऐसे देख रहे हैं, this is like that adamantane like structure. तो वो एडमेंटेन लाइक स्ट्रक्चर कैसे बनती है वो भी देख लीजिए भाई, एडमेंटेन लाइक स्ट्रक्चर कैसे बनती है उसको भी देख लीजिए। तो इसमें कुछ ऐसे करके दिखाया जाएगा, है ना। अब यहाँ पे कुछ इस टाइप से एक यहाँ पे एक ग्रुप लगाया, सेम एक ग्रुप यहाँ लगाया, इसको यहाँ से, इसको इसके साथ मिलाया, इसको इसके साथ मिलाया, यस। तो जो भी आपको सी एच जहां पे देखो ब्रिजड पोजीशन है वहां पे फॉस्फोरस लगा दीजिए। जैसे यहां पे तीन कार्बन जुड़े हुए हैं, यहां पे फॉस्फोरस लगेगा, यहां पे फॉस्फोरस लगेगा, इस जगह फॉस्फोरस लगेगा और इस जगह फॉस्फोरस लगेगा। तो यहां क्या लगेगा आपका, ये बन गया आपका पी, ये आपका बन गया पी, ये आपका बन गया पी और ये आपका बन गया पी। अब जहां पे भी सी एच टू टाइप की पोजीशंस नजर आ रही हैं, जैसे ये वाली पोजीशन, ये वाली पोजीशन, है ना, ये वाली पोजीशन, ये वाली पोजीशन, सॉरी ये पूरा ही रफ हो गया, है ना, ये वाली पोजीशन हो गई, साथ में ये वाली पोजीशन होगी, इन सभी पोजीशन पे क्या लगा दीजिए N E M E two, N E M E, एक एन ई एम ई यहां लगेगा, अगर ऑक्सीजन होता तो ऑक्सीजन लग जाता, ठीक है, एक एन एम ई यहां होगा और एक एन एम ई यहां होगा। कितने आगे, एक दो तीन चार पांच, एक रह गया भाई, कहां रह गया एक, एक किसमें रह गया, P N P P N P, यहां बीच में भी आएगा भाई एक, थोड़ा सा इसको करेक्ट करेंगे ना इस स्ट्रक्चर को, यहां बीच में भी आपको क्या देखने को मिलेगा, एक एन एम ई टू देखने को मिलेगा, ठीक है। ऐसी कुछ स्ट्रक्चर आपको ये देखने को मिलती है। अब ये कह रहा है इसके अंदर कितनी सिक्स मेंबर की रिंग है, कितनी सिक्स मेंबर की रिंग। देखो अगर मैं बात करता हूं, पहले इसको देखिए, जहां पे मैं ए बी सी डी या वन टू थ्री यूज करता हूं, one two three four five six, क्या आपको ये एक चेयर फॉर्म नजर आ रही है वन टू, जो ब्लैक कलर से मैंने वन टू थ्री लिखा, आप बोलोगे यस बिल्कुल सही है। दूसरा, अब मैं रेड कलर यूज कर रहा हूं और अल्फाबेट यूज करता हूं, ये देखिए ए B C D E और एफ, एक ही एक, एक ही चेयर फॉर्म नजर आ रही है, बिल्कुल सही है। उसके बाद देखो यहाँ पे अगर मैं बात करता हूं, अब मैं ब्लू कलर यूज कर लेता हूं। ब्लू कलर में अब मैं यूज करता हूं एक्स वाई जेड करके, ठीक है। तो ये आपका एक्स, ये आपका वाई, ये आपका जेड आ गया। इसको मैं एस बोल देता हूं, इसको मैं टी बोल देता हूं, इसको मैं यू बोल देता हूं। ये वाली रिंग देखो, ये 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 भी तो एक छह मेंबर की रिंग है, अगर आपको ध्यान से दिख रही है, तीसरी हो गई। और एक कौन सी बच गई भाई, एक और यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएगी। अगर मैं आपको इसकी थोड़ी सी, ये तो कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर बन गई है, अगर यस इस स्ट्रक्चर को देख लीजिए सब कुछ क्लियर हो जाएगा। ए में एक तो मैंने बताया ये वाली देखो, ये ये वाली रिंग, एक मैंने ये बताई कि ये छह मेंबर की रिंग है, ठीक है। दूसरा मैंने बताया जो नीचे की तरफ देख रहे हो आप, ये भी एक चेयर फॉर्म है, दो तो ये हो गई। तीसरी मैं बता रहा हूं इसको, एक दो तीन चार पांच छह, ये वाली हो गई, ठीक है। और एक देखो इसके पीछे, ये देखो यहां से एक B C D E F, पीछे वाली, पीछे वाली, तो इसके अंदर चार छह मेंबर की रिंग होती है स्टूडेंट। अगर आप बात करेंगे P four N M E का सिक्स, इसके अंदर सिक्स मेंबर की जो रिंग होती है वो फोर होती है। कितनी होती है? फोर। तो ठीक है, अगर इसमें पूछा, इसमें टोटल पूछी थी उन्होंने, तो इसमें फोर होती है भाई, छह मेंबर की रिंग इसमें फोर होती है। ये स्ट्रक्चर अपने आप में पहली बार ही पूछी गई है, पता भी नहीं होता था ज्यादा इसके बारे में। तो इस स्ट्रक्चर को अगर बनाना, दो फास्फोरस है स्टूडेंट यहाँ पे, है ना। अब यहाँ पे जो फास्फोरस है वो दो, वैसे स्ट्रक्चर बनी हुई तो मैं आपको एग्जैक्ट वही दिखा देता हूं। इस स्ट्रक्चर को देख लीजिए स्टूडेंट, ये जो सी आपको दिखाई दे रहा है P to N M E का ट्वाइस या एन एम ई टू, देखो इन्होंने, अगर आप इसको थोड़ा सा ओपन करके लिखोगे ना, यही है, देखो अगर आप इसका डबल करते हैं तो एन हो जाएगा छह, या फिर आप इस टू को बाहर निकाल लीजिए। अगर आप इस टू को बाहर निकालेंगे तो इसको आप पी टू एन एम ई का सिक्स बी लिख सकते हैं, पी टू एन एम ई का सिक्स बी लिख सकते हैं इसी को। तो इसी की स्ट्रक्चर को यहां बनाया गया। देखो ये एक फास्फोरस, एक ये एक फास्फोरस, ये दो एन से यहां जुड़ा हुआ दो, इसमें कितनी रिंग नजर आ रही है भाई? इस स्ट्रक्चर को ध्यान रखिएगा, कितनी रिंग नजर आ रही है। देखो अगर मैं बात करता हूं यहां से one two three four five six, एक रिंग ये हो गई, ठीक है, एक नीचे वाली हो गई, ठीक है, और एक ये पूरी देखो यहां से, अगर मैं बोलता हूं इसको ए, इसको बी, इसको सी, इसको डी, इसको ई और इसको एफ, तो इसके अंदर टोटल सिक्स मेंबर की रिंग कितनी नजर आ रही है? थ्री। इसके अंदर टोटल सिक्स मेंबर की रिंग कितनी नजर आ रही है? थ्री। यस, तो इसके अंदर जो टोटल सिक्स मेंबर की रिंग होगी वो थ्री होगी। अगर आप फोर प्लस थ्री करेंगे तो वो बन जाएगा आपका सेवन। अगर आप फोर प्लस थ्री करेंगे वो बन जाएगा सेवन।
वेरी गुड क्वेश्चन, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन स्टूडेंट, होप कि आप सभी को समझ में आ गया होगा। और इन दोनों स्ट्रक्चर को याद रखिएगा, हो सकता है फ्यूचर में फिर कभी आपसे दोबारा पूछा जाए। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं। वैसे तो ये क्वेश्चन आपका ग्रुप थ्योरी से रिलेट करता है, बट मैं यहाँ पे इसको बता देता हूं, थोड़ा सा हिंट आपको मिल जाएगा। देखिएगा, ये कह रहा है एक मॉलिक्यूल है M X five belong to the point group of D three H. ये जो आप देख पा रहे हैं ये वाली जो स्ट्रक्चर, जो कि एक टीबीपी लाइक स्ट्रक्चर नजर आ रही है, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल। तो ये कह रहा है अगर ये पांचों के पांचों सेम है तो हमें ये पता है स्टूडेंट ये एक्सियल वाले बॉन्ड थोड़े से लॉन्गर होते हैं और ये स्मॉलर होते हैं। तो ये कह रहा है कि इसका जो पॉइंट ग्रुप है ना वो थ्री डी थ्री एच है, ठीक है। अब ये कह रहा है कि हमने इसका इलोंगेशन करवाया एक्सियल बॉन्ड के थ्रू, तो ये वाले बॉन्ड लॉन्गर हो गए हैं दोनों, और यहां पे हमने इलोंगेशन करवाया है थ्रू इक्वेटोरियल बॉन्ड, लेकिन एक का इलोंगेशन यहां दोनों का करवाया, लेकिन यहां पे एक वाले बॉन्ड को, सिर्फ इस एक्स बॉन्ड को यहां पे इलोंगेट किया गया है, लॉन्ग किया गया। तो अब ये कह रहे हैं ए का पॉइंट ग्रुप बताओ क्या है और बी का पॉइंट ग्रुप बताओ क्या है। स्टूडेंट वेरी सिंपल क्वेश्चन, और ऐसे क्वेश्चन है ना आपको ओएमसी के दौरान भी पढ़ाए जाते हैं ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड में। एग्जैक्ट ये चीजें नहीं होती वहां पे, बट वहां पे हम बात करते हैं भाई देखो तीन मतलब तीन लिगेंड एक टाइप के हैं और फिर दूसरे टाइप के दो लिगेंड, इस टाइप से बात करते हैं वहां पे। वहां पे भी पॉइंट ग्रुप की थोड़ी सी बात होती है, है ना, क्योंकि वहां पे जब हमें ना सीओ के बारे में पता करना होता है तब ये चीजें काम में आती हैं। तो स्टूडेंट देखिए, जब आपने सिर्फ इसको इसी बॉन्ड को इलोंगेट किया है तो यहां से आप देखिएगा, अगर आप इसको देखेंगे यहां पे C2 प्रेजेंट हो गई। क्या प्रेजेंट है यहाँ पे? C2। इस X को इस X की ये X आपस में रिप्लेस हो जाएंगे, ये X आपस में रिप्लेस हो जाएंगे। यहां पे C2 प्रेजेंट है। अगर C2 प्रेजेंट है तो D3H पॉइंट ग्रुप नहीं हो सकता, C3V पॉइंट ग्रुप नहीं हो सकता। अब इन दोनों को ध्यान से देखना है, C2V पॉइंट ग्रुप होगा स्टूडेंट, C2V पॉइंट ग्रुप होगा। अगर यहां यहां पे C2 प्रेजेंट है तो यहां पे C2V पॉइंट ग्रुप प्रेजेंट होगा, अगर आप ऑप्शंस को देखते हैं, इसलिए इन दोनों ऑप्शन को हटा देते हैं। अब जैसे ही आपने इन दोनों को इलोंगेशन किया तो यहां पे वो चीज अवेलेबल नहीं हो पाएगी। ये लाइक दैट टीबीपी है, कोई खास चेंजेस इसमें हुए नहीं है, ये लाइक दैट टीबीपी है, ये ट्राइगोनल बाई पिरामिडल। तो जो पॉइंट ग्रुप इसका था ना इस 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 स्ट्रक्चर का, वही सेम पॉइंट ग्रुप आपको इसका दिखाई देगा यहां पे। Option number fourth is the correct answer. यहां से आप देख सकते हैं, अगर यहां से आप एक एक्सिस डालते हैं, ये वाली जो एक्सिस होगी इसके, इसको रेफरेंस मान के, और इसको C3 बोला जाएगा क्योंकि ये x यहां चला जाएगा, ये x यहां चला जाएगा, तो यहां पे आपका बेसिकली C3 प्रेजेंट होगा। इसमें क्या होगा? C3। और यहाँ पे एक H का मतलब हॉरिजॉन्टल आएगा, ये आपका जो प्रिंसिपल एक्सिस होगी इसी के परपेंडिकुलर एक प्लेन है जो कि इसको टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेगा, इसलिए यहाँ पे इसका पॉइंट ग्रुप होता है D3H। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आना था ऑप्शन नंबर फोर्थ। इसमें देखिए भाई ग्रुप थ्योरी आपको थोड़ी बहुत पता होनी चाहिए, अगर वो पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता तो जब ग्रुप थ्योरी पढ़ेंगे तब उसको रिलेट किया जा सकता है। तो क्वेश्चन नंबर टू हमारा हो जाता है। यस, क्वेश्चन नंबर थ्री, ऐसे क्वेश्चन पहले भी आए, आए हैं भाई काफी बार। क्वेश्चन नंबर थ्री को आप ध्यान से देखिएगा, ये दिसंबर 2023 का ही है। कह रहा जब आप XeF6 का कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करते हैं, XeF6 का जब आप कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करते हैं तो आपको P मिलता है। तो ये P क्या है भाई, देखो इसके लिए मैंने एक ट्रिक ये बता रखी है। देखो यहां पे इसका जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस सिक्स है, तो आपको प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट वाला ही कंपाउंड मिलेगा। एक तो पैरामीटर ये है जांचने का, प्लस सिक्स वाला ही मिलेगा। तो देखो यहां तो एट ऑक्सीडेशन स्टेट है, यहां तो एट ऑक्सीडेशन स्टेट है, इसको हटा दीजिए, इसको हटा दीजिए। यहां प्लस सिक्स जरूर नजर आ रही है, ठीक है। और यहां अगर आप देखेंगे तो इसको अगर आप एक्स मानते हैं, ये आपका यहाँ पे x हो गया, ये आपका माइनस वन मानेंगे इसको, ये आपका माइनस एट हो गया यहाँ पे, और ये आपका माइनस वन, तो ये लगभग ये भी एट के करीब चला गया। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी सोच सकते हो। लेकिन वैसे भी याद रखवाया जाता है आपको कि जब भी आप XeF6 का कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करते हैं तो आपको मिलता है XeO3। क्या मिलेगा? XeO3। अगर इतना पता लग गया पूरा क्वेश्चन ही सोल्व हो जाता है। अब देखिएगा, when, when whereas alkaline hydrolysis of XeF6 gives Q and R। तो लेकिन भाई देखो, अगर आप इसी XeF6 का अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस करवाते हैं तो आपको बोला गया कि Q और R मिलते हैं। तो ये जो Q और R है ना, ये मिलते हैं भाई, इसको जेंथेट आयन बोलते हैं, XE6 ना, XeO6 and 4 negative, और साथ में आपको क्या मिलता है, ये आपका जीनोन मिलता है। ये दोनों मिलेंगे तो ये आपका बनेगा Q और ये बनेगा आपका R। दिसंबर 2023 में चार नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था। और भाई ऐसे क्वेश्चंस पढ़ाए जाते हैं, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, इसमें कुछ ऐसा नहीं था जो ना हो। और मेन ग्रुप एलिमेंट से याद रखना पड़ेगा, मेन ग्रुप एलिमेंट्स में काफी चीजें आपको याद रखनी पड़ेंगी यहाँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा कंप्लीट होता है। ये हमारा क्वेश्चन नंबर फोर आ गया भाई। The number of oxygen, the number of oxygen atoms bonded to each phosphorus P4O6 में और P4O10 में। मैंने अभी अभी आपको स्ट्रक्चर बना के दिखाई थी कि यहाँ पे POP आ जाएगा, यहाँ पे POP आ जाएगा, यहाँ पे POP आ जाएगा और यहाँ पे आपका POP आ जाएगा। सेम अगर आप यहाँ देखते हैं POP आ जाएगा, सेम अगर आप यहाँ देखते हैं तो POP आ जाएगा। तो ये देखो, this is P4O6, ये आपका P4O6 है। और अगर आप इसी में क्या करेंगे, अगर आप P4O10 बनाना चाहते हैं तो क्या कीजिए, यहां पे लगा दीजिए डबल बॉन्ड O, ये डबल बॉन्ड O, यहां पे लगा दीजिए डबल बॉन्ड O, यहां पे लगा दीजिए डबल बॉन्ड O, यहां पे लगा दीजिए डबल बॉन्ड O, तो ये बन जाएगा आपका P4O10।
ये बन जाएगा आपका P four O ten. तो ये देखिए यहां पे जो फॉस्फोरस है उसके साथ कितने, एक फॉस्फोरस के साथ कितने ऑक्सीजन एटम कनेक्टेड है, एक ये रहा, दूसरा ये रहा और तीसरा ये रहा। कोई भी आप फॉस्फोरस देख लीजिए वो तीन ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ है, कितने से, तीन से। तो यहां तीन आएगा, यहां तीन आएगा, इसका मतलब इसको हटा देते हैं, इसको हटा देते हैं। इसको देखोगे तो यहाँ पे तीन तो पहले वाले ही हैं, लेकिन साथ में एक ये वाला ऑक्सीजन और आ गया, तो क्या आएगा, चार आएगा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आना था थ्री एंड फोर। क्या आएगा student, three and four is the correct answer. Next question पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए भाई ये बिल्कुल भी मतलब ऐसी ऐस, ऐसी है कि पहली बात तो ये एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन रेयर ही आते हैं, कभी कभी आए तो अगर आपको एग्जैक्ट आंसर पता हो तो लगाएं, वरना स्किप करें, नहीं तो नेगेटिव मार्क मिलेंगे। In the process of desulfurization of flue gas, flue gas SO2 is passed through an absorber containing slaked lime. तो भाई देखो CaO के साथ SO2 का मिक्सचर करवाएंगे in the presence of O2, है ना, in the presence of O2, तो बताइए फाइनल प्रोडक्ट क्या मिलेगा। तो स्टूडेंट यहाँ पे जो फाइनल प्रोडक्ट मिलता है वो मिलता है CaSO4.2H2O, ये वाला प्रोडक्ट मिलता है। इसमें मैं कुछ भी नहीं समझा सकता आपको, जस्ट ये कह सकता हूं कि इसको याद रखिएगा, यही आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। और यही क्या होता है भाई आपका, देखो सी ए जब ये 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 यही क्या होता है आपका, this is plaster of Paris नहीं बोलते इसको, इसको जिप्सम बोलते हैं, जिप्सम, है ना। ये क्या होता है आपका, calcium sulphate two H two O gypsum होता है। और जब जिप्सम को आप हीट करते हैं तो उसी से पीओपी बनता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो option number three is the correct answer. कुछ समझाने का था नहीं तो समझा नहीं पाऊंगा इसमें कुछ। ये स्टूडेंट ये क्वेश्चन अपने आप में न्यू टाइप का था और अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं क्या कह रहा है ये। देखिएगा ये एक कंपाउंड गिवन है, यहाँ पे बारह तो बोरोन है, ठीक है, सी एच सी एच है। तो हमें ये पता है स्टूडेंट, अगर आपके पास कार्बन है तो अगर आपने एक कंसेप्ट पढ़ा हो आइसोलोबल एनालॉगी, कार्बन को चार इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट रहती है, है ना, ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए, इसीलिए बी एच का आइसोलोबल होता है। कार्बन की जगह आप बी एच भी लिख सकते हैं, है ना, कार्बन की जगह आप बी एच भी लिख सकते हैं। तो इस कंपाउंड का जो नाम होता है इसे कार्बोरेन बोला जाता है, है ना। इस पूरे कंपाउंड को जो देख रहे हैं आप, इसको कार्बोरेन बोला जाता है। चार स्टेटमेंट इसके बारे में गिवन है। एक चीज जो मुझे समझ में आ गई, सी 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 सी, चारों के चारों ऑप्शन में सी गिवन है, इसका मतलब सी करेक्ट आंसर होगा। और सी क्या है, it is a super acid. अगर आपने लास्ट क्लास देखी हो एसिड बेस वाली क्लास, है ना, एसिड बेस वाली क्लास, उसमें मैंने बताया था सुपर एसिड वो एसिड होते हैं जो हाइड्रोकार्बन को भी प्रोटोनेट कर देते हैं। तो देखो अगर ये सुपर एसिड है तो डी भी ठीक होगा, It can protonate fluorine, hydrocarbon ही तो है फ्लोरीन, है ना, बेसिकली कार्बन का कंपाउंड है और बेंजीन हाइड्रोकार्बन आप बोल सकते हैं इसको। तो ये क्या कर सकता है, अगर ये सुपर एसिड है जो कि ऑप्शंस की रिक्वायरमेंट आपको बता रही है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये प्रोटोनेट कर देगा, मतलब डी भी आएगा, मतलब डी भी ठीक है। अगर ये बात हो गई, इसको हटा दो, इसको हटा दो, अगर सी और डी पता लग गया, बी कंफर्म हो गया आपका, देखो बी कंफर्म हो गया। C H B eleven C eleven C H B eleven C L eleven negative has a stable icosahedral geometry. Yes student देखो, अगर मैं इस कार्बन की जगह बी एच रख देता हूं यहाँ पे, बी एच, ठीक है, एक एच ऑलरेडी है ही, बी इलेवन है, सी एल इलेवन है और इसके ऊपर आपका नेगेटिव, तो क्या बी ट्वेल्व नहीं बन जाएगा? देखो ये आपका बी ट्वेल्व हो गया, एच टू हो गया, सी आपका सी एल इलेवन हो गया आपका, तो ये जो बी बी ट्वेल्व होगा ये आइकोसाहेड्रल ज्योमेट्री को बताता है, ठीक है। Its conjugate base is an non coordinating anion. इसका जो कॉन्जुगेट बेस होगा, जैसे इसने क्या किया, देखो इसने H positive को डोनेट किया, तो यही है इसका कॉन्जुगेट बेस, ये रहा इसका कॉन्जुगेट बेस यही है। It its conjugate base is non coordinating anion, तो ये बात भी बिल्कुल सही होती है स्टूडेंट। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आना था ना, ऑप्शन नंबर थ्री। आइए थोड़ा सा इसका रेफरेंस आपको मैं दे देता हूं, ताकि क्योंकि यहाँ पे दो क्वेश्चन आएंगे भाई दोनों का, चलो एक बार ये देख लो, इसका रेफरेंस मैं दिखाता हूं, इसका रेफरेंस मैं अभी आपको दिखाऊंगा, साथ में इससे नेक्स्ट क्वेश्चन भी बता देता हूं आपको, है ना, फिर दोनों का ही रेफरेंस देख लेंगे। तो ये क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसका करेक्ट आंसर आना था ऑप्शन नंबर थ्री। यहाँ पे चारों की चारों स्टेटमेंट ट्रू है। इसे कार्बोरेन एसिड बोलते हैं, इसका नाम क्या होता है, कार्बोरेन एसिड। क्वेश्चन नंबर सात को भी देख लेते हैं, फिर दोनों का एक्सप्लेनेशन मैं आपको एक साथ दे रहा हूं। तो ये जून 2023 का क्वेश्चन है, फोर मार्क्स का, ये भी direct to direct standard book से उठाया गया था। ये कह रहा जी पांच मोल है आपके पास, पांच मोल है आपके पास बी नाइन एच फोर्टीन का नेगेटिव, बी नाइन एच फोर्टीन का नेगेटिव, इसकी रिएक्शन करवाई गई है two mole of B five H nine. तो ये कह रहा है जब आपने इसकी रिएक्शन करवाई, एक खास बात तो ये निकली कि nine moles of H two बाहर निकल गए और एक फॉर्मेशन हुई किसकी, मोनोएनाइनिक बोरेन क्लस्टर की। किसकी, वो जो है ना वो मोनोएनाइनिक रहा होगा, उसके ऊपर एक नेगेटिव चार्ज रहा होगा। तो बताइए कि वो क्लस्टर जो है वो किस टाइप का रहा होगा, आराकानो है, क्लोजो है, नीडो है, ठीक है। हमें ये पता है स्टूडेंट, अगर हमारे पास आ जाए B N H N two negative तो वो क्लोजो होता है, ठीक है। अगर हमारे पास आ जाए B N H N four negative तो वो नीडो होता है। अगर हमारे पास आ जाए B N H N six negative तो वो एराकानो होता है। ये सब आपको पता है, ऑर्गेनोमेटालिक में भी पढ़ाया जाता है। अब भाई देखो, जिसको ये रिएक्शन पता है वो तो इसका आंसर बता पाएगा। जैसे मैं बता रहा हूं कि इसका आंसर आएगा नीडो, क्या आएगा? नीडो स्ट्रक्चर। आइए मैं दोनों की आपको एक्सप्लेनेशन देता हूं, रेफरेंस देता हूं, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। पहले आप इन दोनों का रेफरेंस लीजिए, है ना, इन दोनों का क्वेश्चन का रेफरेंस। बोरोन की क्लास नंबर थ्री, देखिए पहला क्वेश्चन ये था, पहला सॉरी ये कहां से आ गया भाई, ये, ये देखो, ये, ये चलो पहले तो वही ले लो भाई, ये कह रहे हैं देखना, ये बिल्कुल सेम टू सेम रेफरेंस से पूछा गया था। The cluster binding reaction between borane and boron hydride, पांच मोल लिए B nine H fourteen negative के, दो मोल लिए बी फाइव इसके, तो क्या मिला? बी इलेवन मिलेगा, बी इलेवन एच फोर्टीन, क्या मिलेगा स्टूडेंट? बी इलेवन एच फोर्टीन। और इसी को जब आप बाहर निकालेंगे, एक नेगेटिव तो होगा क्योंकि के पॉजिटिव है तो नेगेटिव है, जब आप बी इलेवन एच इलेवन करेंगे तो फोर नेगेटिव हो जाएगा। इसीलिए मैंने बोला कि ये नीडो टाइप का होगा, इसलिए मैंने बोला कि ये नीडो टाइप का होगा। समझ में आई? देखो ये इन दोनों की रिएक्शन करवाई, नाइन लिख ले तो ये क्या है? B eleven H fourteen negative, और इसी को जब आपने निकाला तो ये नीडो स्ट्रक्चर आई। ये क्लियर हुआ। अब हमारे पास दूसरा है कार्बोरेन वाला, ये रहा भाई देखो, इसको बोला गया कि दिस इज कार्बोरेन एसिड, ये आपका कार्बोरेन एसिड होता है। लिखा हुआ है कि ये सुपर एसिड होता है, और देखो क्या लिखा हुआ है, at least one million times stronger than hundred percent sulphuric acid. Sulphuric acid से एक मिलियन टाइम्स ज्यादा एसिडिक होता है ये वाला, ठीक है। आई आ रही है बात समझ में? देखो ये रहा द ओनली एसिड, ये they are only acid known protonate C sixty fullerene को भी प्रोटोनेट कर देता है, बेंजीन को भी प्रोटोनेट कर देता है। देख लो भाई, है ना, दोनों बातें लिखी हुई हैं। उसके बाद देखो ये इसकी स्ट्रक्चर होती है पूरी, देखो एक ये, ये आप देखोगे तो ये आइकोसाहेड्रोन स्ट्रक्चर होती है, आप देख सकते हैं इसको। और जब आप इसकी रिएक्शन बेस के साथ करवाते हैं तो ये वाला बनता है और ये नॉन कोऑर्डिनेटेड बनता है, ठीक है, आई बात समझ में। तो ये था जी हमारा कार्बोरेन वाला। तो होप की आपको दोनों की, है ना, दोनों क्वेश्चन का रेफरेंस मिल गया होगा, दोनों क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो जून 2023 के ये क्वेश्चंस थे। यस स्टूडेंट, अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। ये क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है नेट में, सेम क्वेश्चन को पहले भी पूछा जा चुका है नेट में। In solid state methyl lithium is tetrameric, tetrameric form में एग्जिस्ट करता है, लिथियम फोर कोर होती है वहां पे। तो बताइए कि क्या ट्रू है स्टूडेंट। इस, इस क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन आपका पहले भी पूछा जा चुका है नेट में, ठीक है। तो आइए मैं इसको बनाने की कोशिश करता हूं। पहले आपको यहां एक क्यूब बनाना पड़ेगा, पहले आपको यहां पे एक क्यूब बनाना पड़ेगा। इसको इसके साथ जोड़िए, इसको इसके साथ जोड़िए, इसको इसके साथ जोड़िए और इसको इसके साथ जोड़िए, ठीक है। ये आपका क्यूब बन गया। अब देखना ध्यान से, इसको हटा देते हैं यहां से, अल्टरनेट पोजीशन पे यहां से हटा देते हैं, यहां से, यहां से, यहां, यहां और यहां, ये भी रह गया। देखो अगर आप यहां पे लिथियम लगा रहे हैं, ये देखो यहां अगर आपका लिथियम लग रहा है ठीक है, तो यहां आप सी एच थ्री लगा दीजिए, ये सी एच थ्री है, ठीक है, यहां फिर लिथियम लगेगा, यहां फिर लिथियम लगेगा, यहां देखो सी एच थ्री लगा दीजिए, यहां आपका फिर क्या लगेगा, सी एच थ्री लगेगा अल्टरनेट पोजीशन पे, यहां क्या लगेगा, लिथियम, यहां क्या लगेगा, सी एच थ्री। ये स्ट्रक्चर होती है भाई, देखो दिख गया ना आपको, एल आई फोर कोर होता है इसमें, ठीक है, ये, ये कंपाउंड कुछ ऐसी स्ट्रक्चर इसकी दिखाई देती है हमें। अब ये कह रहा है, इसको देख के बताना जी, each methyl anion is bridging between two lithium centre. देखो अगर आप देख रहे हैं ना, मिथाइल जो है वो तीन लिथियम के बीच में आ रहा है, एक, दो और तीन, दो के बीच में नहीं आएगा। Three centre two electron bond होता है, ये बात बिल्कुल सही है, इसलिए इसको हटाइए। Each methyl anion binds to three lithium via four centre two electron bond. देखो ये बेसिकली ये बात बिल्कुल सही है स्टूडेंट, थ्री सेंटर टू नहीं होता भाई, फोर सेंटर टू इलेक्ट्रॉन होता है। ये देखो एक, ये दो, ये तीन और ये चार, इन चारों में देखो एक, दो और तीन, चार सेंटर हो गए, तीन तो ये लिथियम और एक ये कार्बन, चार सेंटर, और इनके बीच में सिर्फ दो ही इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसलिए, इसलिए ये बात लिखी हुई है यहाँ पे कि this is three lithium centre via, ये बिल्कुल सही बात है, option number two is the correct. It possess two centre two electron bond नहीं होता। Methyl anion is terminally bound to each lithium centre, terminally नहीं होता, एक मिथाइल के साथ चार लिथियम लगे होते हैं। Option number two is the correct answer. जब मैं आगे की क्लासेस लूंगा Main Group Elements के Previous Year की, वहां पे दोबारा से इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन करूंगा, वहां पे इसको पूछने का वे थोड़ा सा अलग था, है ना, सेम स्ट्रक्चर ही बनेगी वहां पे भी। अब हम क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ बढ़ते हैं भाई, जून दो हज़ार बाईस के एग्जाम पे आ गए हैं, तो ये ओजोन, ओजोन से रिलेटेड क्वेश्चन है। सीएल रेडिकल है, Cl radical in stratosphere, Cl radical produced from chlorofluorocarbon, और वो ओजोन के साथ रिएक्ट कैसे करता है ये पूछ रहा है। देखो भाई, जैसे आपने इस सीएल की इसके साथ रिएक्शन करवाई तो ये एक तो O2 बाहर निकल जाएगा, क्या बाहर निकलेगा, O2, और ये जो सीएल रेडिकल है ये आपका O रेडिकल, देखो इसका जो सीएल रेडिकल था यहां से जब O2 बाहर निकला होगा, ये O2 बाहर निकला तो यहां पे ओजोन है, ये O2, और इसके पास एक और रहा होगा, इस रेडिकल इस रेडिकल ने बॉन्ड बना लिया, तो सबसे पहले ये बनेगा। तो ये जो आप X देख पा रहे हैं ना वो ये है। अब कह रहा जब आपने दो X के साथ रिएक्शन करवाई तो आपका X2 बनेगा, तो ये जो X2 बनेगा वो क्या बनेगा भाई, दो की करवाएंगे, ठीक है। अब जब कह रहा जब आप वापस से X2 को यहां पे लेके आएंगे, Cl निकलेगा, तो ये बताओ क्या होगा। तो स्टूडेंट ये देखो, पहली बात तो ये बात समझ में आ गई कि X हमारा ये होगा, X हमारा ये होगा, तो ये यहाँ पे भी दे रखा है, ये यहाँ पे भी दे रखा है, ये चीज यहाँ दे रखी है, इसको हटा देते हैं, और ये चीज यहाँ दे रखी है, ठीक है। अब यहाँ पे पूछ रहा है X और Y बताने क्या क्या होंगे, Y तो O2 तो यहां निकलेगी भाई, Y जो होता है ना बेसिकली वो आपका ये वाला कंपाउंड होता है, Y जो होगा बेसिकली वो ये वाला कंपाउंड आपका बनेगा, ठीक है। इसमें से जब आप इसके दो मोल लेंगे और इसके दो में से जब आप एक Cl radical को बाहर निकालेंगे तो इस कंपाउंड की फॉर्मेशन होती है। तो करेक्ट आंसर क्या आएगा भाई? करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी, ये वाला करेक्ट आंसर होगा। पहले ये बनेगा, एक्स ये होगा और वाई आपका ये बनेगा, वाई आपका ये बनेगा। तो टोटली याद रखने वाली चीजें होती हैं। B is the correct answer. Question number 10, ये भी भाई अपने आप में बिल्कुल स्टैंडर्ड बुक से उठाया गया क्वेश्चन है। वैसे क्वेश्चन बहुत अच्छा है, लेकिन भाई ऐसे क्वेश्चन देखो, अगर आपने स्टैंडर्ड बुक पढ़ रखी है तो, तो ठीक है। ये बेसिकली, अ, आपका जो बुक है हाउस, हाउस क्राफ्ट, वहां से ये क्वेश्चन उठाया गया था। मैं रेफरेंस भी आपको यहाँ पे दे रहा हूँ, पेज नंबर का भी शायद। तो देखिएगा यहाँ पे, the reaction of H F with S N O, ये कह रहा एच एफ की रिएक्शन आप करवाओ एस एन ओ के साथ तो आपको पी मिलेगा। तो पी जो मुझे मिलता है यहाँ पे वो मिलता है एस एन एफ फोर, ये मिलता भाई, ये हमारा पी है, ये हमारा पी है। अब ये कह रहा है जब आपने एच एफ की रिएक्शन करवाई, आपने एच एफ की रिएक्शन करवाई जब S N C L two के साथ, तो वहां से आपको मिला क्यू, और क्यू भी यही होता है स्टूडेंट, एस एन एफ फोर ही होता है क्यू भी, ठीक है। अब ये कह रहा है reaction of one of them, इन दोनों में से किसी की रिएक्शन करवाओ एन ए एफ के साथ, यानी कि ये कह रहा है, ये कह रहा है एस एन एफ फोर की रिएक्शन करवाइए एन एफ, एन ए एफ के साथ, तो आपको ये वाला कंपाउंड मिलता है। तो बिल्कुल सही बात है, जब आप इन दोनों की रिएक्शन करवाएंगे तो आपको ये कंपाउंड मिलेगा। तो अब आपको कह रहा है अमंग द फॉलोइंग कौन सी बात सही है, अमंग द फॉलोइंग कौन सी बात सही है। अब ये कह रहा है, देखो पहला ही ऑप्शन देखो कितना आसान दे रखा है। ये कह रहा है भाई इन दोनों में से रिएक्शन करवाई, अरे पी और क्या एक ही बात तो है, तो कह रहे हैं पी क्या, क्या ये वाला कंपाउंड ऑब्टेन हो सकता है पी से? अरे हुआ तो पड़ा आपके सामने, एन ए फोर है, इसका मतलब चार नेगेटिव, ए तो पक्का ही सही है, ए में तो कुछ सोचना ही नहीं है, ये हटा दो, ये हटा दो, ये भी ए है, ये भी ए है, और ए हो गया तो बी भी पक्का हो गया, देख लो यहां पे लिखा हुआ है। In solid state P cyclic ring, इसकी रिंग स्ट्रक्चर होती है क्या? यस बिल्कुल रिंग स्ट्रक्चर होती है भाई इसका, तो ये भी ठीक हो गया बी। अब सी देखो, stereogenic lone pair of electron are present in the both P and Q, ऐसा कुछ नहीं होता भाई। क्यू इज वीकर लेविस, अरे एक ही चीज है, हटाओ इसको। करेक्ट आंसर क्या आएगा? A and B. आइए मैं इसका रेफरेंस आपको देता हूं। तो रेफरेंस आप देख सकते हैं, आपका हाउस क्राफ्ट की बुक है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की, यहां पे आपको ये मिल जाएगा। देखो अगर आप ध्यान से देखते हैं, देखिएगा, हम शुरुआत करते हैं यहां से, देखना जरा। Bridge formation is similarly observed in Na positive salt of this and this. ये देखो ये वही है ना, फॉर्म्ड बाय, ये देखो ये कह रहा है कि ये कैसे बनता है, formed by the reaction of NaF and SnF2 in aqueous solution. अगर आप NaF की रिएक्शन करवाते हैं SnF2 के साथ तो आपको ये वाला कंपाउंड मिलता है, ठीक है। तो इनकी स्ट्रक्चर शायद नेक्स्ट में नहीं दिखाई गई, कोई बात नहीं। तो ये मैंने यहाँ पे क्या लिखा था, SnF4 लिखा था ना, तो इसको आप SnF2 बना लीजिए। क्या बना लीजिए, SnF2, और SnF2 की रिएक्शन करवाएंगे इसके साथ, ये रहा। तो ठीक है, इसका मतलब ये जो P रहा होगा वो P कौन है, P कौन है, SnF2 है। समझ में आ रही बात? तो इसका करेक्ट आंसर आना था A and B, reference based question था। क्वेश्चन नंबर 12 भाई मैं आपको दो जगह पढ़ा चुका हूं, अब इसको दोबारा मैं पढ़ाऊंगा नहीं। इसको मैं, इस क्वेश्चन को मैं पीरियोडिक प्रॉपर्टीज में, केमिकल बॉन्डिंग में दोनों जगह पढ़ा चुका हूं। इसका आंसर मैंने डी बताया था, अगर आपने पहले की वीडियोस नहीं देखी तो देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 12 भी मैं आपको केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ा चुका हूं, अब इसको दोबारा से पढ़ाने वाला नहीं हूं, ठीक है। तो इसका आंसर मैंने बताया था, फर्स्ट स्टेटमेंट भी सही है एंड आपका ये जो आप देख पा रहे हैं 7 और 4, ये बी इनकरेक्ट है और सी करेक्ट है। मैंने इसका आंसर बताया था आपको ए एंड सी। अगर आपने केमिकल बॉन्डिंग की वीडियो नहीं देखी है आप देख लीजिएगा, नहीं तो हमारा टाइम ज्यादा लगेगा, है ना। वहां पे इसको मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर चुका हूं। यस, क्वेश्चन नंबर 13 काफी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट। अमंग दिस ये वाला नाइट्राइड, ये बी एन इनऑर्गेनिक ग्रेफाइट जिसे बोलते हैं, ये देखिएगा भाई, ये S N X, the compound with highest conductivity, किस कंपाउंड की हाईएस्ट कंडक्टिविटी होगी स्टूडेंट? ये जो कंपाउंड आप देख पा रहे हैं ना, इसको हम वन डायमेंशनल स्ट्रक्चर इसकी होती है, वन डी स्ट्रक्चर इसकी होती है। ये पॉलीमेरिक फॉर्म में ही एग्जिस्ट करता है, एक ही डायरेक्शन में चलता है, लीनियर चेन में चलता है, और ये हाईएस्ट कंडक्टिविटी शो करता है। S N X highest conductivity show करता है। इसका यूज सुपर कंडक्टर के तौर पे भी किया जाता है। इसका अगर आपको रेफरेंस चाहिए इस कंपाउंड के बारे में तो वो भी मैं आपको पढ़ा सकता हूं। यहाँ पे सारी चीजें भाई लेक्चर में काफी डिटेल में चीजें कवर हुई थी, क्योंकि वहां पे टाइम होता है और चीजें एक्सप्लेन की जा सकती है। और इसकी मेथड ऑफ प्रिपरेशन भी यहाँ पे बताई जाती है कि ये कैसे बनता है। देखो ये दिख रहा है ना S N X, S N X, तो ये देखिएगा यहाँ पे एस एन एक्स के बारे में आपको काफी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। ये रहा देखो एस एन एक्स, इसे पॉलीथायाजाइल बोला जाता है। ये लीनियर चेन पॉलीमर होता है, वन डायमेंशनल पॉलीमर होता है, very good conductor of electricity, और ये एज अ सुपर कंडक्टर के तौर पे भी इसका यूज किया जाता है। तो क्या करेक्ट आंसर आएगा? डी। क्या करेक्ट आंसर आ जाएगा भाई यहाँ पे आपका? D is the correct answer. Hope कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। D is the correct answer. Question number 14 पे बढ़ते हैं भाई। ये बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, अगर आपको थोड़ा बहुत भी आइडिया है। लिथियम आयन बैटरी का नाम सभी ने सुना होगा। देखिए यहाँ पे लिथियम दिख गया मुझे, लिथियम आयन बैटरी सभी ने सुनी है। तो इस कंपाउंड का यूज कहाँ किया जाता है? बैटरी बनाने के लिए। सी का 4 सिर्फ एक ही ऑप्शन में है, तो कहानी खत्म, कहानी खत्म।
बी ए का क्या आएगा? टू। इसका यूज जियोलाइट्स का यूज किया जाता है CO2 को कैप्चर करने के लिए, ठीक है। उसके बाद यहां पे बच गया जी आपका बी का आएगा फर्स्ट, इंडियम टिन ऑक्साइड का यूज किया जाता है सोलार सेल्स में, एंड आपका पीटी एलॉय का यूज किया जाता है फ्यूल सेल में। अगर आप सिर्फ इसको देख लेते लिथियम आयन बैटरी है ना, हर जगह ही वो चल रही है आजकल तो, तो उसका यूज सी इज द, मतलब इसका option number three is the correct answer. Question number पंद्रह देखिएगा भाई, ध्यान से देखिएगा, इसको थोड़ा सा ध्यान से देखते हैं क्या कह रहा है। The reactive cross section is expected to be largest. Reactive cross section, देखिए स्टूडेंट, जो आपका ये हार्फून प्रिंसिपल से रिलेटेड होता है, हार्फून मैकेनिज्म से रिलेटेड होता है, ठीक है। तो इसको मैं बताता हूं। Reactive cross section, reactive cross section is inversely proportional to change in energy ना, ये होता है। पहली बात तो ये नोटिस कीजिए। और भाई मैंने ये लेक्चर में शायद इसका आंसर मैंने थोड़ा सा अलग बताया था, तो ये बिल्कुल करेक्ट एक्सप्लेनेशन इसकी है ना, ऑफिशियल की के हिसाब से। Reactive cross section is inversely proportional to this, ठीक है। अब अगर बात करते हैं जो ये डेल्टा ई नोट होता है ये इक्वल होता है जो आपका मेटल रहेगी उसकी आयोनाइजेशन एनर्जी, जो आपका मेटल होती है उसकी आयोनाइजेशन एनर्जी, और जो आपका नॉन मेटल होती है उसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का डिफरेंस, उसके ऊपर डिपेंड करता है डेल्टा ई। ओके, अब ध्यान दीजिएगा, यहां नॉन मेटल तो फिक्स है, chlorine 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 chlorine, non metal तो फिक्स है। अब आपको मेटल देखना है, और डाउन द ग्रुप जाने से आयोनाइजेशन एनर्जी डिक्रीज करती है। आरबी के लिए आयोनाइजेशन एनर्जी सबसे कम है। अगर आयोनाइजेशन एनर्जी सबसे कम है तो ये सबसे कम होगी, अगर ये, ये डेल्टा ई नोट सबसे कम है तो रिएक्टिव क्रॉस सेक्शन सबसे ज्यादा होगा। इसीलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ। इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ। ये बिल्कुल करेक्ट एक्सप्लेनेशन है स्टूडेंट, हार्फून मैकेनिज्म में पढ़ाया जाता है, है ना। तो reaction cross reactive cross section is inversely proportional to delta E naught, और डेल्टा ई नोट जो होता है वो मेटल के लिए आयोनाइजेशन एनर्जी देखना एंड नॉन मेटल के लिए इलेक्ट्रॉन एफिनिटी देखना। यहां नॉन मेटल फिक्स है इसलिए मैं मेटल की आयोनाइजेशन एनर्जी देखूंगा। डाउन द ग्रुप जाने से आयोनाइजेशन एनर्जी डिक्रीज करती है, और अगर आयोनाइजेशन एनर्जी डिक्रीज करेगी डेल्टा ई डिक्रीज करेगा, डेल्टा ई डिक्रीज करेगा रिएक्टिव क्रॉस सेक्शन हाईएस्ट होगा। तो क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा option number, option number fourth. Question number सोलह की बात करते हैं स्टूडेंट, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ये इसको फोस्फो, फोस्फोजीन्स का से रिलेटेड है। Which of the following reaction does not occur, कौन सी रिएक्शन नहीं होगी, कौन सी रिएक्शन नहीं होगी स्टूडेंट। ये बिल्कुल रेफरेंस्ड बेस्ड चीजें हैं, है ना। अगर आप N P C L two का थ्राइस की रिएक्शन एन ए एफ के साथ करवाएंगे तो ये वाला कंपाउंड मिल जाता है। यहाँ पे एग्जामिनर ने नोट पूछा भाई, इसलिए इसको हटाएंगे। ये मेथड ऑफ प्रिपरेशन है, बन सकता है इजिली। पीसीएल ये जो होते हैं आपका है ना, फोस्फाजीन्स, इनको बनाने के लिए ये मेथड ऑफ प्रिपरेशन होता है। PCl5 की रिएक्शन अमोनियम क्लोराइड के साथ करवाइए, ये बन जाएगा। ये रिएक्शन भी हो जाती है। अगर ये दोनों रिएक्शन हो जाती है, इसका मतलब इसको हटा दो, इसको हटा दो, इसको हटा दो, तो करेक्ट आंसर आएगा फोर्थ। फोर्थ वाली रिएक्शन नहीं होगी। अगर आप PF5 के साथ ये करवाते अमोनियम इसके साथ, तो ऐसा आपको बनता हुआ दिखाई नहीं देगा। मैं आपको रेफरेंस दिखाता हूं, हाउस क्राफ्ट बुक का रेफरेंस है, इसको भी लेके ये देख सकते हैं, हाउस क्राफ्ट बुक का रेफरेंस है। सबसे पहले तो ये वाली रिएक्शन देख लो। अगर आपने N mole of PCl5 लिया है, N mole of ammonium chloride, तो ये आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है NPCl2 का N, ठीक है, आई बात समझ में। दूसरी बात देखो, ये कह रहा है जब आप इसकी इन द क्लोरीन एटम ये रहा, जब आप इसकी यानी कि NPCl2 की रिएक्शन करवाएंगे फ्लोरीन के साथ, है ना, तो फ्लोरीन लग जाएगा उस पर। NaF जो है, अगर आपने इस कंपाउंड की रिएक्शन NaF के साथ करवाई तो जहां क्लोरीन है वहां फ्लोरीन लग जाएगा। देखो यहां क्लोरीन था, यहां फ्लोरीन लग गया, इसका मतलब ये दोनों रिएक्शन होगी और तीसरे वाली रिएक्शन नहीं होती। आपसे ये पूछा था कौन सी रिएक्शन नहीं होगी, तो D fourth is the correct answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं भाई। ये सारी चीजें भाई रेफरेंस आपके लिए बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, दे, देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ बढ़ते हैं, है ना। अब ये बोला गया है consider the following statement, PbCl2 has low solubility in water। बिल्कुल सही बात है स्टूडेंट, आपको इनर्ट पेयर इफेक्ट पड़ा होगा, एक Pb plus two होता है और एक Pb plus four होता है। Pb plus two due to inert pair effect Pb plus two is more stable, ये ज्यादा स्टेबल होता है, इसीलिए PbCl2 भी ज्यादा स्टेबल है और पानी में डालने पर ये ज्यादा सोल्यूबल नहीं होता है। ए करेक्ट होगा, ए यहां पे भी दिया है, ए यहां पे भी दिया है, ए यहां पे भी दिया है, इसलिए इसको हटा देते हैं भाई, इसको हटा देते हैं। उसके बाद देखो sulphides of arsenic 3, antimony 3 soluble in ammonium sulphide, तो ये अमोनियम सल्फाइड में सोल्यूबल होते हैं। याद रखने वाली चीजें भाई, मैं कुछ एक्सप्लेन कर नहीं पाऊंगा, कुछ चीजें ऐसी होती है रिएक्शन से, क्या समझाऊंगा इसमें, याद रखने वाली चीजें। तो ये बात बिल्कुल सही है यहाँ पे, और ये बात भी बिल्कुल सही निकलेगी। जो टिन सल्फाइड होता है वो भी सोल्यूबल होता है अमोनियम सल्फाइड के अंदर, ठीक है, और लेकिन डी इज इनकरेक्ट। जो आपका मैग्नीज सल्फाइड हो जाए precipitate when passes H2SO4 in acidic, ये आपको नहीं देखने को मिलता, ठीक है। तो ए बी सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा। स्टूडेंट मैं ज्यादा कुछ एक्सप्लेन कर नहीं पाऊंगा, ये रिएक्शंस होती हैं, ये आपको याद ही रखनी पड़ेंगी, चीजें आपको पढ़नी पड़ेंगी। क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ चलते हैं भाई। यस, इस क्वेश्चन की जरूर आपको एक्सप्लेनेशन दी जा सकती है। B2H6 जिसको कि डाइबोरेन बोलते हैं, उसके बारे की बातें हो रही है। तो इसकी स्ट्रक्चर आप सभी ने देखी होगी कि कैसे होती है।
है ना। यहाँ पे three centre two electron bond exist करता है, जिसे बनाना बॉन्ड, फादर बॉन्ड और टो बॉन्ड भी कह के बोलते हैं, ठीक है। ये रहा। अब ये कह रहा है, सबसे पहली बात तो ये कह रहा है कि भाई देखो, क्या ये डायामैग्नेटिक होता है? यस, इसके पास कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होते, ये डायामैग्नेटिक होता है, ये बात ठीक है। अगर आपने ये चीज देख ली तो डी यहाँ पे भी है और डी यहाँ पे भी है, इसलिए इसको हटाओ यहाँ से, इसलिए इसको हटाओ यहाँ से, ठीक है। अब देखना आगे, देखो भाई आप सभी को पता, अगर आप इसकी रिएक्शन करवाते अमोनिया के साथ या टू डिग्री अमाइन के साथ, तो वहां पे आपका हेट्रोलिटिक, हेट्रोलिटिक क्या होता, डिसोसिएशन, वहां पे आपका BH2 positive बनता, BH4 negative बनता। बट अगर आप थ्री डिग्री अमाइन के साथ इसकी रिएक्शन करवाएंगे, वहां पे सिमेट्रिकल क्लीवेज होता है। सिमेट्रिकल क्लीवेज का मतलब ये कुछ ऐसा ब्रेक करेगा यहां से, इसको क्या बोला जाता है बेसिकली आपका सिमेट्रिकल क्लीवेज, ठीक है। अगर आपने थ्री डिग्री अमाइन लिया तो सिमेट्रिकल क्लीवेज होगा, आपको टू मोल्स मिलेंगे BH3 के, और BH3 के पास वेकेंट ऑर्बिटल होता है, तो ये क्या करेगा, अपना लोन पेयर डोनेट करेगा, ये वाला कंपाउंड बनता है। सी बिल्कुल सही है, तो यहाँ सी नहीं दिया, इसको हटा दो, इसका मतलब ये रहा। और देखो क्या इसका point group D, D to D होता है? नहीं स्टूडेंट, इसका पॉइंट ग्रुप होता है डी टू एच, इसका पॉइंट ग्रुप होता है डी टू एच। याद रखिएगा, डाइबोरेन का पॉइंट ग्रुप पूछा जा चुका है ग्रुप थ्योरी में भी। एडिशन बी एफ थ्री की रिएक्शन जब आप करवाते हैं ना सोडियम बोरोहाइड्राइड के साथ, तो आपको वहां पे मेथड ऑफ प्रिपरेशन है ये बी टू एच सिक्स का, ये भी सही है, ये गलत है, ये भी सही है। A C D is the correct answer, option number two. हाँ, ये इसके रेफरेंस मैं आपको दे देता हूं, हाउस क्राफ्ट बुक का रेफरेंस आप देख सकते हैं। सबसे पहली बात ये देखो, ये रहा, अगर आप इसकी रिएक्शन करवाते हैं लार्जर ग्रुप्स के साथ, दिस दिस दिस, ठीक है, तो आपको सिमेट्रिकल क्लीवेज देखने को मिलेगी। अगर एमोनिया के साथ करवाते अनसिमेट्रिकल क्लीवेज, BH2 positive उसको अपने लोन पेयर डोनेट कर देता, और जब इसको हीट करते हैं तो यहीं से हमें बोराजीन मिलता है, ठीक है। और ये देख लो method of preparation, sodium borohydride और BF3 की रिएक्शन करवाते हैं तो डाइबोरेन यहाँ पे बन जाता है, और इसका पॉइंट ग्रुप मैंने आपको बता दिया डी टू एच होता है। ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा स्टूडेंट। इस क्वेश्चन का डिस्कशन भी मैं पीरियोडिक प्रॉपर्टीज में कर चुका हूं, अब मैं इसको अलग से बताने वाला नहीं हूं, सीधा इसका आंसर। इंडियम की आयोनाइजेशन एनर्जी एल्यूमिनियम से ज्यादा नहीं होती है, इसलिए इसको हटा दीजिए, यह हट गया। स्कैंडियम की जो है हायर होती है क्या कोबाल्ट से? उसके बाद देखो यहाँ पे नाइट्रोजन की ग्रेटर होती है क्या ऑक्सीजन से? बिल्कुल सही बात है, तो फोर भी आएगा, फोर यहाँ पे भी है, फोर यहाँ पे भी, इसलिए इसको हटा दीजिए। दो और तीन में से आपको बताना था आंसर कि ये है आपका गैलियम, गैलियम की लोअर होती है क्या सेलेनियम से? बिल्कुल सही है, तो इसलिए ये आएगा, ये आपका नहीं आएगा, तो इसका आंसर आएगा टू। बताया हुआ मैंने, पढ़ा चुका हूं इसको पहले मैं। अब भाई हम पहुंच गए क्वेश्चन नंबर बीस पे।
अब हम पहुंच गए हैं क्वेश्चन नंबर 20 पे। अब देखते हैं क्या करें। XeF2 की रिएक्शन, X E, sorry, XeF6 की रिएक्शन क्वार्ट्ज यानी कि SiO2 के साथ करवाई गई है, लिमिटेड अमाउंट रखा गया है, तो ए कंपाउंड मिला है और the, then on reaction with an equivalent amount of XOE3, है ना, A gives B। तो देखो सबसे पहले जब आप XeF6 की रिएक्शन करवाते हैं लिमिटेड अमाउंट ऑफ SiO2, तो इसका जो है बेसिकली आपको मिलता है XeOF4, ये आपको मिलेगा जी, ठीक है। और अब ये क्या कह रहा है, ये A बन गया A, अब A की रिएक्शन बोल रहा है XeF XE, ये वाला कंपाउंड, इसकी रिएक्शन अगर आप करवाते हैं किसके साथ, XeO3 के साथ, तो यहां से आपको मिलता है XeO2F2। क्या मिलता है, XeO2F2। A और B बताइए, याद रखना पड़ेगा student. Option number B is the correct answer, option number B is the correct answer. Question number 21 की तरफ बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा। और लास्ट क्लास में जो मैंने आपको एसिड बेस के कंसेप्ट पढ़ाए थे ना, उनसे भी रिलेट करता है। The reaction of SbF5 anhydrous H, HF generate CA। ना ना ना, देखो हाँ सही है। देखो जब हम SbF5 की रिएक्शन करवाते हैं HF के साथ, तो आपको क्या मिलेगा, SbF F6 और यहां पे आ जाएगा नेगेटिव, और ये क्या बनेगा, H2F positive. बिल्कुल सही बात है, कटायन को प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। In solid state SbF5 trigonal bipyramidal होता है क्या, यही तो है इसकी सॉलिड स्टेट। देखो यही इन दोनों को आपस में जोड़ दो, तो यहां पे ये तो भाई कोऑर्डिनेशन नंबर 6 दिख रहा है, 6 दिख रहे हैं, 6, 6 वाला टीबीपी तो हो ही नहीं सकता, हटाओ इसको, ये गलत है। फोर्थ ठीक है, देखो फोर्थ यहां पे भी है, फोर्थ यहां पे भी है, फोर्थ यहां पे भी है, हटाओ। 3 नहीं आएगा, हटाओ इन दोनों को। लो जी आ गया आंसर अपने पास साफ साफ। PF3 act as a, PF3 act as a strong sigma donor, नहीं ये आपका पाई एक्सेप्टर लिगेंड होता भाई PF3, है ना, गलत हो गया। A S, AsCl3 ये बना लेगा in the presence of chloride, yes बिल्कुल एक्सेप्ट कर लेगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा फर्स्ट एंड फोर्थ। अब हम बढ़ते हैं भाई क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। ये मार्स टेस्ट होता है भाई, ये आर्सेन एएस को पहचानने का टेस्ट होता है, है ना। Marsh test is used to identify traces of the AS, ठीक है। ये पॉइजन होता है भाई बेसिकली एक प्रकार से, उसको टेस्ट करने के लिए मार्स टेस्ट का यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 आ गया जी, लास्ट क्वेश्चन हमारा इस पहली वीडियो का, Main Group Elements की पहली वीडियो का। करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। पहला वर्ड यूज किया गया है परऑक्सी डाइसल्फ्यूरिक एसिड, इसको बोला जाता है H2S2O8, this is peroxy disulphuric acid. और दूसरा वर्ड यूज किया गया डाइथायोनिक, निक है इक, है ना, सल्फ्यूरिक, सल्फ्यूरस, तो ये होता है बेसिकली आपका H2S2O6, ठीक है। अब इनके बारे में इन दोनों के स्ट्रक्चर देख लो भाई। सबसे पहले तो पर ऑक्सी आ रहा है ना, पर ऑक्सी, यहां पे इसका मतलब पर ऑक्सी लिंकेज प्रेजेंट होगी, ये O, ये O, S double bond O, S double bond O, यहाँ पे होता है ओ एच, यहाँ पे होता है ओ एच, ठीक है। दिस इज, इसी का, इसी को ना मार्शल्स एसिड के नाम से भी जाना जाता है, है ना, इसी को हम मार्शल्स एसिड के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इसकी जो स्ट्रक्चर होती है double bond O, double bond O, यहाँ पे double bond O, double bond O, O H and O H, ठीक है। ये आपका होता है डाईथायोनिक एसिड, ये होता है आपका peroxydisulphuric acid. Each हैज, पहली बात तो करेक्ट स्टेटमेंट, क्या दोनों के पास दो OH है? Each of these has two OH, yes, दोनों के पास है, ठीक है, बस क्वेश्चन खत्म। पर ऑक्सी में एक OH है और डाईथायोनिक में दो है, हटाओ इसको। पर ऑक्सी में दो है, डाईथायोनिक में एक है, हटाओ इसको। Each of these has only one OH, हटाओ इसको। ये राजी, करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? Option number first. Correct answer क्या आ जाएगा? Option number first. तो भाई ये हमारी main group elements की प्रीवियस ईयर की क्लास नंबर वन थी। इसमें हमने नवंबर 2020 तक के क्वेश्चंस का डिस्कशन कर लिया है, लगभग तेईस क्वेश्चन थे। नेक्स्ट वीडियो में हम दिसंबर 2019 से स्टार्ट करेंगे और आगे के जो Previous Year Questions हैं उनको देखेंगे। इस वीडियो में अभी के लिए इतना। वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर कीजिएगा, ज्यादा अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.